आप देख रहे हैं chauhan videos और आज 9 मार्च 2024 है और सिर्फ 24 आवर्स का समय आपके लिए बचा है। दो इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं जो कि आपको जानना जरूरी है। अगर आपने उनके ऊपर ध्यान नहीं दिया तो आपके छः महीने जो है वो वेस्ट हो सकते हैं। तो आज की वीडियो हमारी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आपने इग्नू के अंदर जनवरी 2023 में अपना फर्स्ट ईयर का एडमिशन लिया था तो अब आपको जनवरी 2024 के लिए री रजिस्ट्रेशन करवाना है। री रजिस्ट्रेशन में आप सेकंड ईयर की या थर्ड ईयर की अपनी फ़ीस सबमिट करते हैं और अपने नेक्स्ट ईयर के जो सब्जेक्ट्स हैं उनको सिलेक्ट करते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपने अगर December 2023 के एग्ज़ाम को क्लियर नहीं किया या आपका अभी result नहीं आया तो आप जनवरी 2023 का री रजिस्ट्रेशन, जनवरी 2024 का री रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे। आप चाहे December 2023 में एग्ज़ाम दें या फिर नहीं दें, आपका result में आप पास हो या फिर नहीं हो, अगर आप जनवरी 2024 के लिए री रजिस्ट्रेशन के लिए एलिजिबल हैं तो आपको री रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। अगर आप री रजिस्ट्रेशन अभी नहीं करवाते हैं और लास्ट डेट आपकी 10 मार्च 2024 है, यानी कि कल तक है, और आप उसको नहीं करवाते हैं तो नेक्स्ट मौका जो आपको मिलेगा वो जून 2024 में मिलेगा, यानी कि सीधा छः महीने बाद आपके छः महीने सीधा सीधा जो है वो वेस्ट हो जाएंगे। अभी आपके पास मौका है, 24 आवर्स अभी आपके पास और है। 10 मार्च 2024 तक आप अपना री रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। दो सौ रुपये की जो लेट फीस है वो भी बताई गई है, यानी कि दो सौ रुपये की लेट फीस के साथ आप अपना अभी भी कल तक 10 मार्च 2024 तक री रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि जनवरी 2024 के लिए एलिजिबल है री रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए, वो जरूर करवाएं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, certificate और diploma कोर्स जो होते हैं उनमें री रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं होती, उनमें एक ही बार में आपसे फीस जो है वो कलेक्ट कर ली जाती है। इसलिए जो certificate कोर्स के स्टूडेंट हैं या diploma कोर्स के स्टूडेंट हैं उनको री रजिस्ट्रेशन नहीं करवाना होता। नेक्स्ट और एक और ज़रूरी अपडेट के बारे में बात करते हैं, तो आपके लिए अगर आप इग्नू के अंदर बैचलर degree में, मास्टर degree में या diploma में या certificate में अगर आप जनवरी 2024 में न्यू एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसके लिए जो लास्ट डेट है वो भी 10 मार्च 2024 है। हो सकता है कि आपको अभी 10 मार्च 2024 के बाद भी थोड़ा सा और समय मिल जाए कि आप एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन वो एडमिशन फिर आपका certificate कोर्सेज में और सेमेस्टर बेस्ड कोर्सेज में बंद हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि सेमेस्टर और certificate कोर्सेज जो होते हैं उनमें छः महीने में एग्जाम होता है, यानी कि जनवरी 2024 में एडमिशन लेने पर जून 2024 में आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। इसलिए सबसे पहले आपका certificate कोर्स और सेमेस्टर बेस्ड जो प्रोग्राम्स होते हैं उनके एडमिशन बंद हो जाते हैं। अगर आप कोई ईयरली बेस्ड प्रोग्राम है जैसे एमए हो गया, एमकॉम हो गया, तो उनमें आपको और मौका मिलता है आपका कि एक साल का, क्योंकि वो पूरा कोर्स है, जनवरी 2024 में एडमिशन लेने के बाद December 2024 में आपको एग्जाम देने हैं, तो आपको ज़्यादा मौका मिलता है। लेकिन अगर आप किसी certificate कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके लिए 10 मार्च 2024 लास्ट डेट हो सकती है। इसके बाद हो सकता है कि आपको certificate प्रोग्राम में या फिर सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में और ज़्यादा मौका लास्ट डेट इसकी एक्सटेंड ना की जाए। तो आपके पास 24 आवर का समय है, आप सोच सकते हैं और आप ऑनलाइन सिर्फ अपने मोबाइल फ़ोन के जरिए भी अपना जो एडमिशन है उसको करवा सकते हैं। इग्नू में एडमिशन लेने के वन मंथ में आपका जो एडमिशन होता है वो कंफर्म हो जाता है। अगर कोई डिस्पेरेंसी होती है, आपकी फ़ोटो मैच नहीं करती, सिग्नेचर वगैरह या कोई भी इस तरीके की कोई भी किसी तरीके की दिक्कत है, तो इग्नू की तरफ से खुद से आपको मेल आ जाता है और आपको समय दिया जाता है कि आप उस डिस्पेरेंसी को ठीक करें और उसके बाद फिर अपना एडमिशन को कंफर्म करवा लें। तो आपके लिए जनवरी 2024 में एडमिशन लेने की और री रजिस्ट्रेशन करवाने की जो लास्ट डेट है वो कल 10 मार्च 2024 तक है। आप इसका जरूर फ़ायदा उठाएं, क्योंकि इसके बाद हो सकता है कि आपको अपना छः महीने के बाद ही मौका दोबारा मिले आपके लिए री रजिस्ट्रेशन और एडमिशन लेने का। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए।